सबसे पहले मैं आपका धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने मुझे लोक सभा में री इंस्टेट किया आज जो मेरे बीजेपी के मित्र हैं आज आज आपको डनने की जरूरत नहीं आज जो मेरा भाशन है और आप आज कोई घबराने की जरूरत नहीं है आज मैं अपना भाशन मेन जो भाशन है वो अदानी जी पे नहीं बोलने जा रहा हूँ तो आप रिलाज्स कर सकते हैं राहुल गंधिये नीजोर बॉक्टेप्योर केंडर सोरकार और बिरुद्धे आनीले इतोर पिसाथी तो अभीजो राहुल गंधिये भाख़न और पिसाथे केंडर मंध्री स्विर्धी इरानी दीगोल प्रतीतु अभीजोगर प्रत्यूक्तर राहुल गंधिये कले केंडर सोरकारे मनिपूरत हिंदूस्तान खट्या कोरिसे स्पीकर सर कुछी दिन पहले मैं मनिपूर गया हमारे प्रत्यान मंत्री नहीं गए आज तक नहीं गए क्योंकि उनके लिए मनिपूर हिंदूस्तान नहीं है मगर आज की सक्चाई ये है कि मनिपूर नहीं बचा है मनिपूर को आपने दो भाग में कर दिया है मनिपूर को आपने बाट दिया है स्पीकर सर इन्होंने मनिपूर में हिंदुस्तान की हत्या की है सिरब मनिपूर के लई हिंदुस्तान की हत्या की है इनकी राजनेती ने मनिपूर को नहीं हिंदुस्तान को मनिपूर में मारा है हिंदुस्तान को कतल किया है हिंदुस्तान का मुडर किया है आपके आसन पर जिस प्रकार का आत्रमक बरताव आज देखा गया उसका मैं खंडन करती हूँ पहली बार राश्रिके के हास में भारत माप की हप्या की बात की और कांग्रेस पार्टी यहां पर तालिया बजाती रही जो भारत की हत्या की बात पर कांग्रेस पार्टी ने ताली पिटी आज इस सदन में इस बात का संकेत पूरे देश को दिया कि मन में गद्दारी किसकी है भारत हमारी जंता की अवाज है दिल की अवाज है उस अवाज की हत्या आपने मनेपूर में की इसका मतलब भारत माता की हत्या आपने मनेपूर में की एक मेरी माँ या बेटी है, दूसरी माँ को आपने मनिपुर में मारा है, हर रोज जब तक आप हिंसा को बन नहीं करोगे, तब तक आप मेरी माँ की हदिया कर रहे हूं मनिपुर खंडित नहीं है, विभाजित नहीं है, मेरे देश का अंग है, मैं इनसे पूछती हूँ, इनहीं की अलाइंस के एक सदस्य बैठे हैं, जिन्होंने तमिल नाडु में कहा कि भारत का मतलब मात्र उत्तर भारत, अगर हिम्मत हो रहुल गांधी में, तो आकर भारत के ऊपर इस प्रकार का कटाश करने वाले दियेंके के अपने साथी का खंडन करके बताएं तो अगर नरेंद्र मोधी जी हिंदुस्तान के अवाज नहीं सुनते हैं, तो किसकी अवाज सुनते हैं? दो लोगों की, रावन दो लोगों की सुनता था, मेगनाथ और कुम्बकरद, वैसे ही नरेंद्र मोधी दो लोगों की सुनते हैं, अमिद्शा और अदानी, लंका को हनुमान ने नहीं चलाया था, लंका को रावन के अहंकार ने चलाया था, रावन के अहंकार ने रावन को मारा था राहुल कांधिये मोनिपूर और मोहिलार डूलडोकर कथा कुआर पोरिवोटे स्पृती रानिये कॉले कॉंग्रेज और दिनोट कश्पी रोके धोरी भीनो स्थानोट मोहिलार बिरुट्थे हुआ अपराधर कथा त्रिलोकपुरी में तीस औरतों को एकठा करके चीला गाओं में ले जाकर उनका बलातकार किया सुल्तानपुरी में एक महिला ने आफिडेविट दी है मेरे हजबन को मार दिया बेटी को शादी से एक रात पहले उठा कर ले गए और उसका बलातकार किया एक 45 साल की मा ने कहा सिख दंगों के दोरान कि ना सिर्फ मेरे पती को मारा ना सिर्फ मुझे गैंग रेप किया बलकि मेरे सामने मेरे बेटे पर केरोसीन चड़क कर उसको आग लगा दी गई और आज धारत की बात करते पांच मिनिट के लिए कौंग्रेस की एक नेति जानते जिनोंने प्रस्तावना कि उनसे कहते हूँ नल्ली का मैसिकर हुआ पांच मिनिट के लिए कौंग्रेस की एक मेत्री गई लेकिन इनका क्या रुख था तब 2012 में करुन बुगोई जी ने स्वैम वक्तव्य दिया है कि दंगे हो रहे हैं लेकिन कौंग्रेस की केंडर की सरकार ना ट्रूप्स दे रही है ना इंटेलिजन्स दे रही है कोक्रा जार की बात करते हैं ये मेरा वक्तव्य नहीं है तबके कौंग्रेस के मुच्चे मंत्री तरंगोगोई का वक्तव्य है कोक्रा जार में इंसा होती है धुबडी में तीन-तीन महीने कर्फ्यू रहता नुस्टेस्ट रिपोर्ट नुसेटी अखर नौथेस्ट